तो गाइस स्वागत है आप सबका आज की इस वीडियो में, और यहाँ पर हम बात करने वाले हैं आज हुआ एलिमिनेशन चेंबर के बारे में जो कि यहाँ पर ख़त्म हो चुका है। और क्या मतलब शॉकिंग पेपर व्यू हमें देखने को मिला है, जहाँ पर ड्रू मैकेंटायर अपनी WWE चैंपियनशिप को हार चुके हैं और जो WWE टाइटल जीता है वो और कोई नहीं है बल्कि मिज़ हैं, जिन्होंने अपने मनी इन the bank को कैश इन कर दिया। तो काफ़ी कुछ हुआ है आज के एलिमिनेशन चेंबर पेपर व्यू में, टाइटल चेंजेस हमें देखने को मिले। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आज के एलिमिनेशन चेंबर के बारे में, उसके सारी चीज़ों के बारे में। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और लाइक जरूर कर देना। तो गाइस फिर चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहले हम बात करते हैं किक ऑफ मैच के बारे में, जो कि पहले से अनाउंस था नहीं, आज के एलिमिनेशन चेंबर में ये मैच अनाउंस हो गया। और ये था यूएस टाइटल की एक अपॉर्चुनिटी के लिए, क्योंकि यहाँ पर कीथ ली को जैसे कि लेकर रूमर्स आ रहे थे कि कीथ ली शायद इस मैच से बाहर हो सकते हैं, तो कीथ ली इस मैच से बाहर हुए थे। तो इस वजह से WWE ने यहाँ पर किक ऑफ के शो में एक फेटल फोर वे मैच कराया था कि यहाँ पर जो भी इस मैच को जीतेगा वो उस ट्रिपल थ्रेट मैच में ऐड हो जाएगा, जहां पर इस मैच के अंदर थे John Morrison, Mustafa Ali, Elias और रिकोशे। और यहां पर इस मैच में जॉन मॉरिसन की जीत हो गई और इस वजह से यहां पर वो यूएस टाइटल को उस ट्रिपल थ्रेट मैच में ऐड हो गए थे। और इसके बाद शो की ओपनिंग में पहला मैच हमें देखने को मिलता है वो था स्मैकडाउन की साइड से एलिमिनेशन चेंबर मैच, जो कि था नंबर वन कंटेंडर के लिए यूनिवर्सल चैंपियनशिप की एक अपॉर्चुनिटी के लिए, जहां पर इस मैच के अंदर थे Daniel Bryan, Kevin Owens, King Corbin, Sami Zayn, Jey Uso और सेजारो। और मैच की स्टार्टिंग हम देखते हैं करते हैं यहाँ पर डैनियल ब्रायन और सेजारो दोनों सुपरस्टार ने इस मैच को अच्छे से स्टार्ट करा। मतलब पहले भी हमने स्मैकडाउन के अंदर इनके मैचेस देखे हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छे हुए हैं, तो इन दोनों सुपरस्टार ने मैच भी काफ़ी अच्छे से स्टार्ट किया था। उसके बाद हम देखते हैं जो पहली एंट्री होती है वो होती है यहाँ पर किंग कॉर्बिन की, और किंग कॉर्बिन आके मतलब काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर डोमिनेट करते हैं, मतलब दोनों सुपरस्टार को वो अकेले ही संभाल लेते हैं। काफ़ी टाइम तक हम देखते हैं किंग कॉर्बिन यहाँ पर डोमिनेट करते हैं डैनियल ब्रायन और सेजारो को। और उसके बाद हम देखते हैं तीसरे नंबर पर यहाँ पर आते हैं Sami Zayn, और Sami Zayn की इस मैच के अंदर एंट्री होती है। और Sami Zayn का तो इस मतलब पूरे एलिमिनेशन चेंबर में ऐसा लगा बैंड बजाए, क्योंकि हम देखते हैं पहले तो वो पॉड से बाहर ही नहीं आते, पहले वो अपने पॉड का एक साइड का गेट बंद कर लेते हैं, उनको किंग कॉर्बिन निकालने वाले होते हैं, लेकिन पीछे से सेजारो आते हैं उसी पॉड के अंदर और उसी पॉड के अंदर उनका ढोल सा बजा देते हैं। तो Sami Zayn की आज के चेंबर में काफ़ी ज़्यादा हालत ख़राब हुई। उसके बाद हम देखते हैं अगली एंट्री यहाँ पर होती है केविन ओवेंस की, और केविन ओवेंस भी आके काफ़ी ज़्यादा चार्ज होते हैं, काफ़ी ज़्यादा वो हालत ख़राब करते हैं सारे सुपरस्टार की। और लास्ट में यहाँ पर एंट्री होती है Jey Uso की। तो यहाँ पर सारे सुपरस्टार यहाँ पर इनके अंदर आ चुके थे। और पहला जो एलिमिनेशन हम देखते हैं वो होता है यहाँ पर हमारे किंग कॉर्बिन का, जब सेजारो उनको सबमिशन लगाते हैं जिसपे यहाँ पर वो टैप आउट कर देते हैं शायद, तो उनकी यहाँ पर हार हो इस मैच के अंदर, तो यहाँ पर वो एलिमिनेट हो जाते हैं इस मैच से। उसके बाद हम देखते हैं जो सेकंड एलिमिनेशन आता है वो आता है Sami Zayn का, जब केविन ओवेंस यहाँ पर उनको एक स्टनर लगाते हैं और इस मैच से एलिमिनेट कर देते हैं उनको। और उसके बाद ही हम देखते हैं जो Jey Uso हैं वो केविन ओवेंस का केविन ओवेंस का जो हाथ है वो यहाँ पर एलिमिनेशन चेंबर के डोर में यहाँ पर फंसा देते हैं। और उसके बाद ही तीन चार सुपर किक यहाँ पर उनको देते हैं और एक स्प्लैश मार के यहाँ पर वो केविन ओवेंस को इस मैच से एलिमिनेट कर देते हैं। तो यहाँ पर केविन ओवेंस का भी एलिमिनेशन हो गया था, जिनको हम सोच रहे थे वो इस मैच को जीत भी सकते हैं। और उसके बाद हम देखते हैं फिर जो अगला एलिमिनेशन होता है वो काफ़ी ज़्यादा शॉकिंग था मेरे लिए, जो कि था सेजारो का, क्योंकि सेजारो का हम देख रहे थे वो शायद इस मैच को जीत भी सकते हैं, लेकिन ऐसा हुआ नहीं यहाँ पर, क्योंकि Jey Uso ने यहाँ पर सेजारो को भी एलिमिनेट कर दिया। और लास्ट में हम देखते हैं यहाँ पर बचते हैं डैनियल ब्रायन और Jey Uso, और यहाँ पर लास्ट में इस मैच को यहाँ पर डैनियल ब्रायन ने जीत लिया जब उन्होंने Jey Uso को इस मैच में हरा दिया। और उसके बाद ही हम देखते हैं जे जो डैनियल ब्रायन है उनकी हालत काफ़ी ज़्यादा ख़राब होती है, लेकिन तभी यहाँ पर म्यूजिक प्ले होता है रोमन रेंस का। रोमन रेंस वहाँ पर उसी टाइम पर आते हैं और वो बिल्कुल अपनी चैंपियनशिप को डिफेंड करने के लिए आए थे। और हम देखते हैं रोमन रेंस तो आके बिल्कुल अपनी जो स्पेयर की पोजीशन है वो यहाँ पर ले लेते हैं और डैनियल ब्रायन उनको एकदम से यहाँ पर सबमिशन लॉक में लगा लेते हैं, जो कि लग रहा था रोमन रेंस को काफ़ी खतरनाक लगा, लेकिन रोमन रेंस ने उस लॉक से बाहर निकले वो। और उसके बाद तो यहाँ पर काफ़ी सारे पंचेस उन्होंने यहाँ पर डैनियल ब्रायन को लगा, जो कि ऐसा लग रहा था कोई हम यू एफ सी की फाइट देख रहे हैं जहाँ पर यू एफ सी के पंचेस मार रहे हैं रोमन रेंस। तो काफ़ी काफ़ी कह सकते हैं हालत ख़राब डैनियल ब्रायन की पहले से थी, उसके बाद रोमन रेंस ने उनकी हालत ख़राब कर दी और डैनियल ब्रायन को उन्होंने अपने सबमिशन में लगाया, जिस पे यहाँ पर डैनियल ब्रायन उठ ही नहीं पाए। तो इस तरीके से यहाँ पर रोमन रेंस की जीत हो गई, उन्होंने अपनी चैंपियनशिप को यहाँ पर रिटर्न कर लिया, जो कि बिल्कुल यहाँ पर पता ही था मैं जो भी एलिमिनेशन चेंबर मैच को जीतेगा वो रोमन रेंस के सामने जीत नहीं पाएगा, क्योंकि पहले से उसकी हालत काफ़ी ज़्यादा ख़राब थी। और डैनियल ब्रायन का तो हमने देखा भी था, वो उन्होंने मैच को स्टार्ट ही करा था, नंबर वन से स्टार्ट करा था और बिल्कुल एंड तक वो गए थे। तो इस वजह से कह सकते हैं यहाँ पर उनके लिए पहले से काफ़ी सारी मुसीबतें थी। इसके बाद मैच हमें देखने को मिलता वो था यूनाइटेड स्टेट्स चैंपियनशिप के लिए Bobby Lashley versus Riddle versus John Morrison के बीच में, जो कि कीथ ली को उन्होंने रिप्लेस कर लिया था एक फेटल फोर वे मैच जीत के। और काफ़ी कह सकते हैं एक सही मैच हमें इन तीनों ही सुपरस्टार के बीच में देखने मिला, काफ़ी कह सकते हैं अच्छा मैच था। और यहाँ पर थोड़ा बहुत लग रहा था ना कि टाइटल चेंज शायद हो सकता है, W W E triple threat match करा रही है तो शायद डब्ल्यू डब्ल्यू ई के प्लान है इस मैच में टाइटल चेंज कराने के, जिससे उनको बॉबी लेस्ली को भी पिन ना कराना पड़े और उनसे यहाँ पर वो चैंपियनशिप भी ले ले। तो हम देखते हैं इस तरीके से इनके बीच में मैच होता है, मैच काफ़ी कह सकते हैं अच्छा जाता है। और एक टाइम पे हम देखते हैं जो जॉन मॉरिसन है वो एम वी पी के जो बैसाखी होती है, मैंने आपको बताया था उनके लेग इंजरी हो गई, तो इस वजह से उनकी वो बैसाखी ले लेते हैं। और मैट रिडल का हम देखते हैं वो पीछे से अटैक कर देते हैं बॉबी लेस्ली के ऊपर उसी से, क्योंकि डिस्क्वालिफिकेशन का काम तो था नहीं क्योंकि ये ट्रिपल थ्रेट मैच था। और उसके बाद हम देखते हैं जो रिडल हैं वो यहाँ पर अपना फिनिशर देते हैं जॉन मॉरिसन को और पिन करके यहाँ पर इस मैच को जीत जाते हैं और बन जाते हैं न्यू यूनाइटेड स्टेट्स चैंपियन। तो यहाँ पर हमें लग ही रहा था कि रिडल अगले चैंपियन बन सकते हैं और बॉबी लेस्ली को उनको पिन भी नहीं पिन भी नहीं मतलब करना पड़ा और यहाँ पर टाइटल भी उनसे ले लिया डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने। तो इस ट्रिपल थ्रेट मैच का कह सकते हैं यही सेंस था, तभी डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने यहाँ पर इस मैच को कराया था। इसके बाद मैच हमें देखने को मिलता वो था विमेंस टैग टीम चैंपियनशिप के लिए Nia Jax and Shayna Baszler versus Sasha Banks and Bianca Belair के बीच में। अब इस मैच में यहाँ पर मेरा कुछ खास इंटरेस्ट था नहीं, क्योंकि हमें पता था यहाँ पर चैंपियनशिप चेंज होगी नहीं, क्योंकि साशा बैंक्स और बियंका बेलर की एक अलग से यहाँ पर स्टोरी स्टोरी लाइन जानी है रसलमीनिया के लिए, तो यहाँ पर चैंपियनशिप चेंज होने की उम्मीद तो मुझे कहीं से लग नहीं रही थी। और इस मैच में वैसे ही हमने कुछ देखा, एक टाइम पे हम देखते हैं रेजिनाल्ड यहाँ पर रिंग साइड पे आते हैं, जो कि वो शैंपेन की बोतल वगैरह लेके आए थे। शायद वो पहले से ही काफ़ी आना खुश थे कि इस मैच को तो साशा बैंक्स और बियंका बेलर जीतेंगे, तो पहले से वो सेलिब्रेट कर रहे थे। और वो जो बोतल है वो यहाँ पर रिंग के अंदर डाल देते हैं, साशा बैंक्स उसको उठा लेती हैं। तो साशा बैंक्स एक टाइप से यहाँ पर इस मैच में डिस्ट्रैक्ट हो जाती हैं और फिर, फिर यहाँ पर हम देखते हैं नाया जैक्स अपनी यहाँ पर समोन ड्रॉप देती हैं साशा बैंक्स को और यहाँ पर पिन करके इस मैच को जीत गई।
तो थोड़ा कह सकते हैं थोड़ा वीक यहाँ पर साशा बैंक्स को दिखा दिया, क्योंकि नाया जैक्स ने यहाँ पर चैंपियन को पिन कर लिया। चाहती तो नाया जैक्स यहाँ पर बियांका बेलर को भी पिन कर सकते थे, लेकिन ये कह सकते हैं एक पॉइंट करने वाली बात है कि WWE ने यहाँ पर बियांका बेलर को पिन नहीं कराया, क्योंकि उनको वो साशा बैंक्स के सामने लेके जा रहे हैं रेसलमेनिया में, तो उनको पहले से कह सकते हैं एक हरवा नहीं रहे, उनको एक हार यहाँ पर मतलब दे नहीं रहे उनको, इस वजह से यहाँ पर साशा बैंक्स को पिन कराया गया और यहाँ पर तो टाइटल चेंज हुआ ही नहीं। इसके बाद मैच हमें देखने को मिलता है वो था मेन इवेंट जो कि था WWE चैंपियनशिप के लिए। ड्रू मैकिंटायर अपनी चैंपियनशिप को यहाँ पर डिफेंड कर रहे थे फॉर्मर WWE चैंपियंस के सामने, जो कि यहाँ पर इस मैच के अंदर थे Sheamus, Jeff Hardy, A J Styles, Kofi Kingston और रैंडी ऑर्टन। तो स्टार्ट ही हम देखते हैं यहाँ पर जो मैच की स्टार्टिंग करते हैं वो करते हैं यहाँ पर जेफ हार्डी और रैंडी ऑर्टन, जो कि मुझे काफ़ी आना अजीब लगा। एक तो पहले यहाँ पर कोफी किंगस्टन मतलब पॉड के अंदर आ गए थे सही सलामत, हमें लग रहा था कोई उनके ऊपर अटैक करेगा, लेकिन ऐसा होता नहीं है। और मैच की स्टार्टिंग यहाँ पर करते हैं रैंडी ऑर्टन और जेफ हार्डी, और मतलब जो कि हम सोच रहे थे यहाँ पर रैंडी ऑर्टन पॉड के अंदर बंद होंगे, बाद में निकल के आएंगे, फील्ड उनके ऊपर अटैक करेंगे, ऐसा तो यहाँ पर कुछ भी हुआ नहीं। और जो रैंडी ऑर्टन की बुकिंग है ना, मुझे लग रहा है WWE ने यहाँ पर थोड़ी सी ख़राब कर दी, क्योंकि हम देखते हैं जो सेकंड नंबर पर यहाँ पर एंट्री होती है वो यहाँ पर होती है ड्रू मैकिंटायर की, और उसके बाद यहाँ पर आते हैं कोफी किंगस्टन, जो कि कोफी किंगस्टन ने यहाँ पर एकदम से यहाँ पर रोलअप से पिन कर लिया रैंडी ऑर्टन को और इस और इस मैच से यहाँ पर उनको एलिमिनेट कर दिया। तो इस मैच में यहाँ पर जो रैंडी ऑर्टन की बुकिंग है मुझे तो कुछ समझ में आई नहीं कि WWE ने यहाँ पर उनके साथ करा क्या। एक तो यहाँ पर हमें फील्ड देखने को मिले नहीं, रैंडी ऑर्टन इतनी जल्दी एलिमिनेट हो गए जो कि किसी ने सोचा नहीं था। मैं तो सोच रहा था वो लास्ट तक जाएंगे, लेकिन कोफी किंगस्टन से उनको एलिमिनेट करा दिया गया, जो कि मतलब क्या था ये, मुझे कुछ कुछ यहाँ पर समझ में नहीं आया कि कोफी किंगस्टन ने उनको एलिमिनेट कर दिया। हालांकि मैच के बाद उन्होंने मतलब एलिमिनेट होने के बाद काफ़ी सारे आर क्यू लगाए थे, लेकिन उस चीज़ का फिर कोई मतलब है नहीं है। तो रैंडी ऑर्टन यहाँ पर इस मैच से चले आते हैं और उसके बाद हम देखते हैं जो अगला यहाँ पर एलिमिनेशन होता है वो कोफी किंगस्टन को हो जाता है, जब जब यहाँ पर सीमस यहाँ पर कोफी किंगस्टन को एलिमिनेट कर देते हैं। उसके बाद ड्रू मैकिंटायर भी अपनी एक क्लेमो लगा देते हैं जेफ हार्डी में, तो जेफ हार्डी भी इस मैच से बाहर हो जाते हैं। और उसके बाद जो अगला एलिमिनेशन था वो भी कह सकते हैं थोड़ा सा शॉकिंग था, जो कि यहाँ पर एजे स्टाइल ने एलिमिनेट कर दिया यहाँ पर सीमस को। तो सीमस भी इस मैच से चले गए थे। और मैंने आपको बताया था अपनी प्रिडिक्शन वाली वीडियो में कि हो सकता है यहाँ पर जो ड्रू मैकिंटायर है वो सीमस को पिन ना करें, जिससे आगे चल के सीमस एक और चैंपियनशिप की यहाँ पर डिमांड कर सकें कि तुमने मुझे पिन नहीं करा, मतलब मैंने तुम्हें पिन करा लेकिन तुमने मुझे पिन करके नहीं हराया, तो शायद आगे इनके बीच में कुछ हो सकता है। और उसके बाद लास्ट में हम देखते हैं यहाँ पर एजे स्टाइल्स और ड्रू मैकिंटायर होते हैं, और जो एजे स्टाइल है वो एक फिनोमिनल फोरआर्म लगाने वाले थे, लेकिन मिड एयर में हवा हवा में बीचों बीच यहाँ पर ड्रू मैकिंटायर ने एक क्लेम और दे दिया एजे स्टाइल को, और इस मैच को यहाँ पर ड्रू मैकिंटायर जीत गए, अपनी चैंपियनशिप को उन्होंने रिटर्न कर लिया। लेकिन यहाँ पर मैं ये सोच रहा था कि ये मैच काफ़ी कह सकते हैं जल्दी खत्म हो गया, क्योंकि टाइम काफ़ी आना बचा था और मैच भी ये थोड़ा कह सकते हैं जल्दी यहाँ पर खत्म हो गया था। तो उसके बाद हम देखते हैं ड्रू मैकिंटायर सेलिब्रेट कर रहे होते हैं, पीछे से उनके ऊपर अटैक कर देते हैं बॉबी लेस्ली, वो अपनी स्पेयर लगाते हैं और उसके बाद काफ़ी उन्होंने अटैक करा था। पहले मैं सोच रहा था कि फील्ड यहाँ पर नहीं आए हैं तो हो सकता है यहाँ पर ब्रॉक लेसनर का रिटर्न हमें देखने को मिल जाए लास्ट में, लेकिन ऐसा होता नहीं है। जहाँ पर आते हैं बॉबी लेस्ली जो कि ड्रू मैकिंटायर के ऊपर अटैक करते हैं और उसके बाद मिज़ आते हैं, अपना money in the bank cash in करते हैं। वैसे इसको लेके मैं एक अलग से वीडियो बना चुका हूँ जहाँ पर मैंने आपको इस वाले पार्ट को पूरा अच्छे से समझाया, उस वीडियो में अच्छे से बताया, तो उस वाली वीडियो को आप यहाँ पर देख सकते हैं। नहीं देखना तो मैं आपको बता देता हूँ। फिर भी यहाँ पर मिज़ ने अपना money in the bank cash in करा और यहाँ पर वो चैंपियन बन चुके हैं। तो इस तरीके से आज का जो एलिमिनेशन की एंडिंग थी, एलिमिनेशन चेम्बर की, कह सकते हैं काफ़ी ज़्यादा शॉकिंग थी, जो कि हमें पता नहीं था मिज़ यहाँ पर चैंपियन बन जाएंगे। अब इसको लेके कुछ और डिटेल में हम बात करेंगे अपनी अगली वीडियो में। कमेंट करके बताना कि आपको आज का एलिमिनेशन चेम्बर कैसा लगा, कौन सा मैच आपको सबसे ज़्यादा अच्छा लगा और मिज़ यहाँ पर चैंपियन बन गए हैं तो इसके बारे में आपका क्या कहना है। जो भी कहना है नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। साथ ही इस वीडियो को लाइक किए बिना कहीं नहीं आना, इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और साथ ही शेयर भी कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जो भी चैनल पर नया पहली बार वीडियो देख रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही उस बेल आइकन को दबा लेना जिससे आपको आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो आज फिर तब तक के लिए ध्यान रखें अपना, अपने परिवार का। तब तक के लिए मैं कहता हूँ गुड बाय।